हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी इस तरह का राइस bag या आटा bag पड़ा है ना तो उससे आप बहुत ही प्यारा सा एक storage bag बना सकते हैं बिना क्विल्ट किए। तो यहाँ पर देखिए मैंने नीचे की साइड से इसको कट कर दिया है और कट करने के बाद में एक हमें पीस मिल जाएगा। लेकिन इसको कट करने के बाद में देखिए साइड से हमारे ये फोल्डेड है तो फोल्डेड साइड हम बाहर की साइड में निकाल लेंगे। बहुत आसानी से मैं आपको इस तरह के जो हमारे राइस bag होते हैं, उससे आपको एक storage bag बनाना बताऊँगी। सिर्फ आप एक कट से बना सकते हैं। किस तरह से बनाना है, इसके लिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए फोल्डेड साइड से हमने एक साइड पे कट लगा लेना है, तो इस तरह से हमें एक बड़ा सा पीस यहाँ पर मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर कोई क्विल्टिंग या फिर अस्तर इसमें नहीं लगाऊंगी क्योंकि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आपके bag की क्वालिटी अच्छी नहीं है तो आप इस पर अस्तर bag लगा के या अस्तर लगा के इसको क्विल्ट कर सकते हैं। लंबाई चौड़ाई यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, लंबाई है उनतालीस इंची और चौड़ाई है हमारी इसकी उनतीस इंची। तो इस तरह से मैंने इसको रख लिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से, जैसा कि हमने यहाँ से कट किया था, इसी की लंबाई से हमें इस तरह से इसमें चेन लगानी है। तो यहाँ पर देखिए इसी की लंबाई से मैंने इसमें चेन को कट कर लिया है। अभी चेन को सीधी साइड रखते हुए एक सिलाई लगाएंगे आधा इंची के मार्जिन से और पलटते हुए एक टॉप स्टिच लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से मैंने इस पे चेन अटैच कर दी है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड पे भी हम अटैच करेंगे। तो एक हिस्सा निकाल लेंगे और इसकी सीधी साइड सीधी साइड से मिलाते हुए आधा इंची की सिलाई लगाएंगे और एक टॉप की स्टिच लगा लेंगे। तो दोनों साइड से हमारे यहाँ पर चेन अटैच हो चुकी है। अभी इसमें डालेंगे हम रनर। तो देखिए एक साइड से हम इसमें रनर डाल लेंगे। तो मैं इसमें सिंगल रनर डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसमें डबल भी डाल सकते हैं। अभी इसको इस तरह से हम सेट करेंगे। तो देखिए चेन को हमें कुछ इस तरह से सेट करना है कि चेन के ऊपर वाली साइड में हमारा सात इंची का जो गैप है वो रह जाए। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सात इंची के गैप पे इसको सेट कर लिया है और कॉर्नर वाली साइड पे हमें इस पे मार्किंग करनी है। तो छः बाई छः का मैं यहाँ पर इस पे मार्किंग कर ले रही हूँ, लेकिन जो कटिंग करेंगे वो हम साढ़े पाँच इंची पे करेंगे क्योंकि आधा इंची हम यहाँ पर सिलाई का मार्जिन छोड़ेंगे। चौक का निशान यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा था तो मैं यहाँ पर मार्कर से आपको मार्क लगा के दिखा दे रही हूँ। अभी देखिए सेम मार्क हमें चारों ही साइड पे कर लेने हैं। छः छः इंची के मैं यहाँ पर मार्क लगा रही हूँ, छः इंची की लंबाई में और छः इंची की चौड़ाई में। तो देखिए दो साइड से हमारे निशान लग चुके हैं और तीसरी साइड पे निशान लगा लेंगे और सेम इसी तरह से हम चौथी साइड पे भी निशान लगा लेंगे। तो मार्किंग हमारी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है और इसी मार्किंग पे हमें कटिंग करनी है। अभी मार्क तो हमने लगाया है छः बाई छः का, लेकिन कटिंग करनी है हमें यहाँ पर आधा इंची का गैप रखते हुए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से कटिंग कर दी है। तो एक पीस हमारे ये कट हो चुका है। सेम इसी तरह से हमें चारों ही कॉर्नर पे कट कर लेना है। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ कि हमें एक राइस bag से बिना क्विल्ट किए किस तरह से हम इसको storage bag में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर राइस bag लिया है। अगर आपके पास राइस bag नहीं है तो इसी की लंबाई और चौड़ाई से आप कपड़े को राइस bag रख के या फिर क्विल्ट करके तैयार कर सकते हैं और इसी मेजरमेंट से आप इसकी जो है स्टिचिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पर चेन को अटैच किया, ऊपर से सात इंची छोड़ते हुए इस तरह से चेन के ऊपर से हमने निशान लगा लिया है चारों साइड से छः बाई छः का। और अब देखिए इसको हम सीधा कर लेंगे। चारों ही कॉर्नर पे हमारी कटिंग हो चुकी है और अब हम इसको इस तरह से सीधी वाली साइड अंदर की तरफ़ डाल देंगे और जो उल्टी वाली साइड है वो हमारी बाहर की तरफ़ आ जाएगी। तो अभी देखिए यहाँ पर दोनों ही साइड से हमारे चेन वाला साइड जो है यहाँ से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो मैं यहाँ पर कोई इसमें पाइपिंग वगैरह नहीं लगाऊँगी, आप चाहें तो यहाँ पर पाइपिंग लगा सकते हैं या फिर इंटरलॉक मशीन है तो आप इंटरलॉक भी कर सकते हैं। साइड से हमारी सिलाई हो चुकी है और कॉर्नर वाली साइड से इस तरह से देख सकते हैं आप वीडियो में किस तरह से मैं दिखा रही हूँ। तो सारी ही कॉर्नर को हमें इस तरह से पकड़ लेना है और इसमें हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए कुछ इस तरह से पकड़ते जाएँगे और चारों ही साइड से हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है और जहाँ से हमारा चेन लगी हुई है वहाँ से हम इस तरह से ओपन करेंगे और इसके कॉर्नर को बाहर की साइड में सेट करेंगे। तो इस तरह से हमारा प्यारा सा एक storage bag बनके तैयार हो चुका है सिर्फ एक राइस bag से। तो आपने देखा कितना प्यारा सा मैंने यहाँ पर इसको रीयूज़ किया है। अभी इसको मैं आपको कॉर्नर निकाल के और फिर मैं इसका साइज़ बताती हूँ आपको कि कितने बड़े साइज़ में इसको हमने तैयार किया है। तो सारे ही कॉर्नर जो है हमारे फिनिशिंग के साथ में इस तरह से हम निकाल लेंगे। तो इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी है कि इसमें कोई धागे वगैरह नहीं निकलेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पर कोई पाइपिंग वगैरह नहीं लग, लगाई है इसमें। अभी देखिए फिनिशिंग के साथ में हमारा पूरा एक पीस बनके तैयार हो चुका है। और अब देखिए इसकी चेन खोल के मैं आपको इसमें बहुत बड़ा सा Blanket रख के दिखाती हूँ कि ये कितने बड़ा यहाँ साइज़ का हमारा बनके तैयार हुआ है। Blanket रखने के बाद में फिर मैं आपको इसका जो मेजरमेंट है वो बताऊंगी कि हमारे किस मेजरमेंट से इसको मैंने बना के तैयार किया है। उनतीस बाई उनतालीस का मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल पीस लिया था और उसी से हमारा इतना प्यारा सा ये storage bag बन के तैयार हुआ है। अभी यहाँ पर मैंने सिर्फ आपको एक Blanket रख के दिखाया है और इसमें अभी एक से दो चादर भी हमारी आराम से आ जाएंगी। आप चाहे तो यहाँ पर ढेर सारे कपड़े ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, साड़ियाँ हैं साड़ियाँ ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, जो चाहे आप यहाँ पर ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पर मैंने इसकी जो जिप है ये बंद करके दिखाती हूँ और इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितना प्यारा यहाँ पर है। और अभी इसमें अच्छा खासा गैप है, इसमें दो से तीन आप यहाँ पर चादर भी रख सकते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर मैं इसकी आपको बताती हूँ। देखिए साढ़े तेरह इंच की हमारी यहाँ पर ये चौड़ाई है, अठारह इंच की लंबाई है और ये देखिए इस तरह से साढ़े तेरह और ऊंचाई हमारी यहाँ पर लगभग आठ इंची आ चुकी है। और यहाँ से आप देख सकते हैं तो पूरा हमारा बहुत प्यारा सा इसमें storage bag बन गया है। अभी मैंने आपको इसमें हैंडल लगा के नहीं बताया है, आप चाहे तो इसमें जो हमारी साइड से पट्टियाँ बची हुई हैं उस तरह से इसको फोल्ड कीजिए, डबल सिलाई लगाइए और यहाँ पर इसको अटैच कर दीजिए। तो इस तरह से दोनों साइड पे सिलाई लगा लेंगे तो एक हैंडल हमारा बन जाएगा। और इसको लगाना किस तरह से है, देखिए सिंपली यहाँ पर जो भी हमारा इसका आगे का साइड है इसका हमने बीच सेंटर लेना है, इस तरह से इंची टेप को फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर एक सेंटर की मार्किंग करेंगे। तो देखिए एक सेंटर की मार्किंग कर ली और इधर की साइड से भी हमने चेक कर लिया है और दोनों ही साइड से यहाँ पर हम ढाई ढाई इंची का मार्क करेंगे।
और जो पट्टी हमें स्टेप तैयार रखनी है उसी को हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे, सीधी वाली साइड अंदर की तरफ रखते हुए दोनों साइड से सिलाई लगा के, और हमारा प्यारा सा एक storage bag बनके तैयार हो जाएगा ये। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा होगा और बहुत ही प्यारा सा हमारा रीयूज़ भी हो जाता है। तो ये देखिए हैंडल लगा दिया है मैंने और फिर से इसमें मैंने अपना Blanket रख दिया है। आप चाहे तो इसमें साड़ी ऑर्गेनाइज कीजिए, ढेर सारे कपड़े ऑर्गेनाइज कीजिए या फिर और भी आप घर का अपना सामान भी इसमें रख सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा हमारा बन गया है, कम टाइम में बन गया है और कोई हमने इसमें क्विल्टिंग वगैरह नहीं की है, कोई हमने यहाँ पर फॉर्म शीट का या कोई अस्तर का यूज़ नहीं किया है और इस तरह से हमने बेस्ट चीज़ से बेस्ट चीज़ बना के तैयार कर ली है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ इसी तरह के DIY के साथ में, कटिंग स्टिचिंग के साथ में, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.